ये है एक अच्छा सा हंसता खेलता होटल पैलेस रिजॉर्ट जो कि बहुत सुंदर लग रहा है। और ये है एक अबेंडन्ड प्लेस जहाँ पर सब कुछ बर्बाद हो रखा है। और ये है पॉजिटिव एनर्जी का सोर्स। इन सब के बीच में क्या कनेक्शन है वो तुम लोग जानोगे इस वीडियो में, तो बने रहना लास्ट तक।
आज की इस वीडियो में हम लोग एक अनसुनी कहानी सुनाने वाले हैं, the untold story. तुम लोग देख सकते हो कि ये एक अच्छी सी प्यारी सी जगह लग रही है। अच्छे पांच रूम जैसे बने हुए हैं और जानवर भी है यहाँ पे और हरियाली भी है और बहुत अच्छे रेगिस्तान में बहुत अच्छे तरीके से इसको बनाया हुआ है। पर इसके पीछे एक बहुत खतरनाक कहानी है। तुम लोग देख सकते हो साइड में एक हॉल, मीटिंग हॉल बोल सकते हो इसको, जहाँ पे सभी लोग बैठ के मीटिंग कर सकते हैं अपन लोग, बहुत सारे लोग। वहाँ पर कुत्ते बैठे हुए हैं, यहाँ कोई इंसान नहीं है। एक फाउंटेन बना हुआ है और एक बीकन लगा हुआ है ये, जो कि किसी काम का नहीं है, कोई इंसान है ही नहीं यहाँ। साइड में ये कुछ लगे हुए हैं और भाई यहाँ पर भी जानवर फॉक्स है यहाँ पर। और दूसरे साइड में भाई इनको भी अपन लोग खिलाते हैं, यहाँ पर कोई इंसान है ही नहीं। उसके पीछे बहुत गहरी कहानी है, वो अपन लोग आगे सुनेंगे। और यहाँ पर ये कुछ पांच रूम बने हुए हैं। साइड में यहाँ पर पांडा है और ये कुछ ओकलेट भाई बहुत अच्छे अच्छे तरीके से इनको रखा हुआ है। पर यहाँ कोई इंसान, इंसान तो गलत रहेगा भाई, कोई विलेजर नहीं है यहाँ पर। उसके पीछे जो रीज़न है वो अपन लोग आगे जानेंगे। ये पांचों रूम एक जैसे बने हुए हैं, एक ही थीम में। इनमें कुछ दो बेड है, कुछ सामान रखा हुआ है और एक टेबल रखी हुई है। बस इसी थीम में ये पांचों रूम बने हुए हैं। इसको तुम लोग एक होटल बोल सकते हो, रेस्टोरेंट या फिर कुछ रिजॉर्ट बोल सकते हो, जो भी है भाई यहाँ पर आके तुम लोग स्टे कर सकते हो, रह सकते हो। पांचों रूम में बस सबका कलर वलर अलग है, बाकी बने एक ही जैसे हुए हैं। और ये कुछ अच्छी सी छोटी सी जगह बनी हुई है। इसके पीछे एक बहुत गहरी और ख़तरनाक भाई दिल दहला देने वाली कहानी है, वो सुनने के लिए वीडियो में बने रहना। तो मैं ले चलता हूँ तुम लोगों को इस कहानी के दूसरे पहलू पर। इसको हम लोग बोल सकते हैं अबेंडेंट प्लेस, जहाँ पर एक कुछ गांव वाले और उनका मुखिया रहता था। जहाँ पर तुम लोग देख ही सकते हो कि क्या हालत हो रखी है और तुम्हें दिख भी गया होगा भाई, पता भी चल गया होगा कि किसने की है। ये सारे लोग पागल होकर यहीं पे घूम रहे हैं। ये भाई किसी यहाँ के इनके मुखिया का घर था और ये सभी यहाँ आसपास ही रहते थे। और इन लोगों ने इनकी खुशहाली के लिए एक मॉन्स्टर को कैद कर रखा था और वो जाने किसी दिन भाई एक अजीब से तरीके से वहाँ से आज़ाद हो गया और उसने सब कुछ तहस नहस बर्बाद कर दिया। वो कहाँ रखा था वो भी देखेंगे अपन लोग। साइड में तुम लोग ये देख ही सकते हो, यहीं उस मॉन्स्टर को रखा हुआ था, पर उसने ये सब कुछ फोड़ दिया भाई। देख लो तुम लोग, पूरी जगह खोद डाली उसने और वो यहाँ से आज़ाद हो गया। और उसने आज़ाद होने के बाद इनके भाई मुखिया को मार डाला और कुछ गांव वालों को मार डाला और जो बच गए वो सब पागल हो गए। इन लोगों के लिए हमने एक बंकर बनाया, पर ये लोग वहाँ भी नहीं जाएंगे क्योंकि भाई इनके पास इतना मानसिक संतुलन नहीं है।
इन लोगों की मदद करना चाहते हो तो वीडियो को लाइक कर दो और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो और आगे भी बता देना अगर कोई ऐसी ही कहानी सुननी हो तो। ये लोग देख सकते हो तुम लोग। और भाई ये कोई आम कुआं नहीं है, इससे नीचे इनका बेस है और हम लोग दूसरी जगह चलेंगे जहाँ से उस बेस का गेट है, वो थी वो सीक्रेट एंट्रेंस थी और यहाँ से सभी आ सकते हैं। ये मैंने अपने होटल के पास बनाई है ताकि लोग जो चाहे वो अंदर बेसमेंट में भाई बंकर में रह सकते और जो चाहे वो होटल में रह सके। ये इतनी अंदर है भाई, जितना नीचे Minecraft के अंदर जाया जा सकता है उतनी नीचे तक हम लोगों ने प्रॉपर रास्ता खोद के वहाँ पर रहने के लिए जगह बनाई है उनके और उनके लीडर के लिए। पर वो लोग है कि यहाँ आते ही नहीं है भाई। मैंने इनको इतनी नीचे बनाया है कि ऊपर से तुम लोग पूरा न्यूक्लियर फोड़ दो, यहाँ नीचे कुछ नहीं होने वाला है। क्योंकि भाई ये देखो कितना नीचे है भाई, जितना नीचे जा सकता है Minecraft में कोई बंदा उतना नीचे तक अपन लोगों ने बनाया हुआ है। और ये भी नहीं कि भाई ऐसा ही कोई बना दिया, यहाँ पे सब कुछ अच्छे से उनके लिए है, रोशनी है भाई, उनके लिए खाने पीने का पूरा इंतजाम कर रखा है। और वहाँ पर जो उनका भाई वो कुआँ देखा था तुम लोगों ने, वहाँ तक जाने का भी यहाँ से रास्ता है प्रॉपर। ये इंचांटिंग टेबल है और ये कुछ चेस्ट है भाई, इनमें उनके लिए इतना सामान है जो कभी कम नहीं होगा। कम होगा तो भाई अपन लोग इंतजाम करते रहेंगे उनके लिए। तुम लोगों को पता ही होगा कि अपन लोग कैसे करेंगे, पर वो लोग यहाँ आते ही नहीं हैं। अगर तुम लोग बोलते हो भाई इस वीडियो पे कमेंट करते हो तो उनको जैसे तैसे करके यहाँ तक लाएंगे अपन लोग। और यहाँ से देखते हैं वहाँ तक की सीक्रेट भाई जो रास्ता है उस कुएं तक, वो यहाँ से अपन लोग सीधा ऊपर जा सकते हैं और वो जो साइड में है उससे नीचे आ सकते हैं। और इसको भी सीक्रेट रख रखा है मैंने ताकि कोई अगर यहाँ तक आ जाए तो वहाँ ना पहुँच सके। जो बंदे बचे हैं वो बचे रहे बस। ये वीडियो है भाई जो 650 सब्सक्राइबर होने के ऊपर आएगी। अगर तुम लोगों ने नहीं करवाई है तो जल्दी से करवा दो, क्योंकि भाई आगे जैसे जैसे सब्सक्राइबर अपना माइलस्टोन कंप्लीट होता जाएगा अपन लोग तगड़ी तगड़ी वीडियोस लाएंगे। फिलहाल तो अपन लोग यहाँ से बाहर निकलते हैं और मैंने कुछ और बना रखा है भाई इन सभी की खुशहाली के लिए, उन मॉन्स्टर को इस इलाके से दूर रखने के लिए। फिलहाल तो भाई ये जगह ऐसी है कि यहाँ पे आसपास ऐसा नदी जैसा है, पर अपन ने एक अपने लिए डिफ़ॉल्ट भाई क्रिएटिव में जाके अपने लिए एक अलग से तालाब जैसा बनाया है और उसकी वजह से वो मॉन्स्टर्स अब यहाँ नहीं आते हैं और आएंगे तो भाई उनके लिए अपन तैयार हैं। ये बस तुम लोगों को आम लग रहा होगा, पर भाई ये अपन ने बनाया है तो इसके नीचे भी बहुत कुछ है। यहाँ से भाई ट्रैप डोर तुम लोगों को नीचे दिख ही गया होगा। उससे नीचे जाने के बाद कुछ ऐसा बना हुआ है कि जिससे वो मॉन्स्टर्स यहाँ पास में नहीं आते हैं इस जगह के, ताकि यहाँ पर जो लोग और जो जानवर रहते हैं उनको वो कुछ ना कर सके। फिलहाल तो भाई अपन लोग किसी वीडियो में उन सभी को ढूंढ के मारेंगे। और भाई ये देखो तुम लोग, ये है इस जगह की भाई रक्षा। भाई इस चीज़ के प्रभाव से भाई इससे इतनी पॉजिटिव एनर्जी निकलती है कि वो मॉन्स्टर्स जो होते हैं वो नेगेटिव एनर्जी वाले होते हैं, वो यहाँ पास में आ ही नहीं सकते। तुम लोग देखो भाई कितना कुछ तरीके से बनाया हुआ है इस जगह। इस जगह के लिए तो वीडियो को लाइक कर दो, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो।
और भाई ये पूरी खाली जगह है, इसको तुम लोग बोल सकते हो कोई सेल जैसा होता है वो, और भाई उसमें से पॉजिटिव एनर्जी निकल रही है। यहाँ का रास्ता थोड़ा सा एक ख़राब है, पर ये इसलिए है ताकि कोई आम बंदा यहाँ पर ना आ सके। तुम लोगों को अगर ये छोटी सी प्यारी सी कहानी अच्छी लगी हो, इसका भाई जो हमने बिल्डिंग्स बनाई है वो अच्छा लगा हो, तो भाई एक बार कमेंट में बता दो और वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना, ताकि मैं आगे जो आने वाले वीडियोस हैं उनमें और कुछ नया कर सकूं। तो भाई आज की इस वाली वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।